Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चलती है हमारी कॉमर्स सेक्शन वालों की means degree and master degree वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं उसके syllabus, paper pattern and most important questions की वीडियो। जैसा कि आप थंबनेल, अ, थंबनेल में देख सकते हैं, mcomsem3 November 2017 का Question paper है। काफ़ी, अ, बच्चों ने Question paper की रिक्वायरमेंट किया था, मीन्स बोला था, तो मैंने सीधा किया Question paper के साथ में आपको आंसर भी मेंशन कर देता हूँ। Advanced Cost Accounting की बात करेंगे। मैंने स्टार्टिंग में ऑलरेडी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में टॉपिक्स में मेंशन कर चुका हूं कि इस तरीके से आपका सिलेबस दिखाई देता है। Process costing, costallocation, activity based costing, responsibility accounting, transfer pricing and inflation accounting. और अगर आपने मनन प्रकाशन या फिर कोई भी पब्लिकेशन अदर लिया होगा तो ट्रांस-, प्रोसेस कॉस्टिंग की दो क्लास आपको देखने मिल सकती है, एक इक्विवेलेंट वाला केस आपको देखने मिल सकता है। जिन बच्चों ने एंडिंग टाइम पे पढ़ाई अपनी स्टार्ट की है तो उनको मैंने सजेशन है, सबसे पहले आप costallocation को स्टार्ट करो, मतलब यहाँ से इसकी प्रैक्टिस आप कर सकते हो। ये, अ, प्रैक्टिस आप करोगे 15 मार्क्स आपका क्लियर हो जाएगा इस टॉपिक से, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही आसान टॉपिक है। आपने अगर ओवरहेड्स की कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, प्राइमरी प्लस सेकेंडरी का कॉन्सेप्ट कंबाइंड होकर आता है, बट 17 एंड 18 के Question paper में जब आप देखोगे सिर्फ प्राइमरी का कॉन्सेप्ट है और इसकी क्लासेस मैंने ली है प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन का, तो प्राइमरी का कॉन्सेप्ट आप करके क्लियर कर लेना। उस, उसके बाद अगर आप मेरे से पूछोगे सबसे आसान टॉपिक्स में से एक टॉपिक कौन सा है, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग सबसे आसान में से ये टॉपिक भी है। रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग ये भी आसान कॉन्सेप्ट है, एंड inflation accounting. मतलब यहाँ से आपको चार टॉपिक पिक करना है, चार में से तीन भी पिक किया तो भी इनफ हो जाएगा, बट चार आसान है, काफ़ी सिंपल टॉपिक है, मतलब बहुत टाइम आपको नहीं लगेगा इन टॉपिक्स की प्रैक्टिस करने में। प्रोसेस को मैं लास्ट में रखूंगा क्योंकि इसका लेंथ सबसे ज़्यादा है, मतलब इसमें काफ़ी डिटेल्स आपको पढ़ना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट तो है बट इसमें काफ़ी डिटेल्स आपको पढ़ना पड़ जाएगा कंपेयर टू इन टॉपिक्स की अगर मैं बात करता हूँ। ये ऐसे टॉपिक्स हैं अगर आप एक दिन भी देते हो प्रॉपर, एक दिन अगर costallocation कोई बच्चा पढ़ना चाहता है, एवरेज बच्चे की मैं बात कर रहा हूँ, इजिली 15 मार्क्स अपना ये क्लियर कर सकते हो। एक दिन के क्लास की मैं बात कर रहा हूँ, एक दिन आप फुल टाइम दे दो उसको, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। एक दिन आप एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग को सेलेक्ट कर दो, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग वन डे का कॉन्सेप्ट है, बट उसके कंपेयर में प्रोसेस आप करोगे तो इसमें 15 15 मिल जाएगा, मीन्स कंप्लीट मार्क्स आपको मिलेगा, बट प्रोसेस में आपको पोस्टिंग का मार्क्स मिलेगा। तो इसीलिए प्रोसेस कॉस्टिंग जिन बच्चों ने स्टार्ट नहीं किया होगा तो उनको मेरा सजेशन आप लास्ट में ही करो, बट हाँ करके जाना, क्योंकि पोस्टिंग का मार्क्स तो मिलेगा, क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे फिक्स एंट्री आप बोल सकते हो रहती है ना, जिस पे आपको कंप्लीट एटलीस्ट पोस्टिंग का मार्क्स तो मिलता ही है, ये बेनिफिट्स आपको मिलता है। क्लियर है? बात करेंगे सीधा Question paper 17 का। पहले तो स्क्रीनशॉट आप ले लो, जो भी आपको Question paper आपको दिख रहा है। चलिए 15 मार्क्स क्लियर है, दिख रहा है, I hope दिख रहा होगा। और टॉपिक नाम से भी समझ रहे में आ रहा है सर, प्रोसेस दिया है, प्रोसेस 1 2 एंड थर्ड का कॉन्सेप्ट है Question paper का। I hope हर एक बच्चे ने स्क्रीनशॉट लिया होगा। क्लियर क्वेश्चन बोल रहा है भाई, prepare process account and finish goods account showing the profit element at each stage. Process account बनाना है, स्क्रीनशॉट I hope हर एक बच्चे ने लिया होगा। तो इसके आंसर की भी जरा बात कर लेते हैं। इसका आंसर कुछ इस फॉर्म में है। प्रोसेस 1 का अकाउंट हो गया, process 2 and finish stock and इसके कुछ वर्किंग पार्ट आपको यहाँ पे देखने मिल रहे होंगे। स्क्रीनशॉट हाई क्वालिटी पे करके आपको ले लेना है। क्लियर है, पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब इसके ऑप्शन में देखो जरा क्या क्वेश्चन आया था पहले, क्योंकि हर एक के ऑप्शन में एक ना एक क्वेश्चन आने वाला ही है। क्वेश्चन जरा इसकी बात कर लो, ये भी प्रोसेस कॉस्टिंग का है, बट ध्यान से रखो स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट है। इक्विवेलेंट उससे टफ लेवल है, मतलब हाई लेवल उसका आप बोल सकते हो। उसके ऑप्शन में ये पूछा था। तो इक्विवेलेंट का कॉन्सेप्ट मैं, मुझे लगता है कि किसी बच्चे को ये प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए। अगर आपको इजी कॉन्सेप्ट आता है, पहले स्क्रीनशॉट आप ले लो, इजी वाला मतलब टाइप्स आप प्रैक्टिस करके जाना बेस्ट होगा आपके लिए भी। इसका आंसर देखो आप, स्क्रीनशॉट आप ले लो, लेंथ आप देखो, देखो अभी आगे के क्वेश्चन की लेंथ आप देखना और आंसर की लेंथ आप देखना, तो आपको समझ आएगा कि मैंने प्रोसेस को लास्ट में क्यों बोला है। क्योंकि आप इसमें देखो भाई प्रोसेस, अ, 1 2 3 जो भी था वो तो बनाना था, इक्विवेलेंट वाले में आपको स्टेटमेंट बनाना पड़ता है of equivalent unit of production, फिर कॉस्ट पर इक्विवेलेंट यूनिट, फिर कॉस्ट अप्रोप्रिएशन एंड लास्ट में प्रोसेस, इसलिए लेंथ इसकी ज़्यादा है। I hope हर एक बच्चे ने क्वेश्चन नंबर 1 के दोनों को स्क्रीनशॉट लिया होगा। अब यहाँ से देखो टॉपिक कितना आसान बनता है। ये जो है आपका दिया गया है कॉस्ट एलोकेशन बोले तो जो ओवरहेड्स का कॉन्सेप्ट है। प्राइमरी मैंने बोला बेसिकली प्राइमरी ही पूछा जाता है, बट इन केस किसी में सेकेंडरी पूछा वो भी कॉन्सेप्ट आप करना, बट प्राइमरी तो कंपलसरी आप बोल सकते हो पूछा जाता है। ये आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है, इन एक्सपेंसेस को अपने परसेंटेज पे दिया है, इस रेशियो पे आपको लेके जाना है और इसका आंसर देखो ज़रा आप क्या है।
ये है इसका आंसर। ये आपका प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन, फिर सेकेंडरी। प्राइमरी जिन ये ये तो आपने अगर टी वाई बी कॉम से किया तो बी कॉम क्लास में पढ़ा होगा, टी वाई बैफ अगर लिया था तो एफ वाई बैफ में ही आपने पढ़ लिया होगा। इस कॉन्सेप्ट की जहाँ तक मैं बात करता हूँ। क्लियर है, आई होप क्लियर होगा। और हर एक बच्चे जिनको स्क्रीनशॉट या फिर नोट करना होगा आप आराम से आप नोट कर सकते हो। चलिए इसके ऑप्शन में ज़रा देखते हैं क्या पूछा गया है। ऑप्शन देख लो ज़रा, क्लियर है। एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग पूछा गया है, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। क्लियर देखो, हाई क्वालिटी पे लेके स्क्रीनशॉट ले लेना ज़्यादा एडवांटेज आपके लिए रहेगा। और इसके आंसर की बात कर लेते हैं ज़रा। ये हो गया आपका आंसर। ये भी काफ़ी आसान टॉपिक्स में से एक है, बहुत सिंपल टॉपिक है। कम टाइम में ध्यान रखना, वन डे प्रैक्टिस इनफ है। वन डे में आपका कंप्लीट फिफ्टीन मार्क्स आप सिक्योर कर सकते हो। इतना आसान टॉपिक है, मैं ये बोलूँगा। इसलिए बोला था ना लास्ट नीचे चार टॉपिक आप प्रैक्टिस कर लो, जो मैंने डायग्राम आपको मीन्स कवर किया था उस पार्ट की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखो आप, स्क्रीनशॉट ले लो इधर भी। ये भी काफ़ी आसान टॉपिक है। कंपैरिजन करना है, फिर परफॉर्मेंस आपको बताना पड़ेगा, परफॉर्मेंस रिपोर्ट बताना है आपको। चलिए इसका आंसर देखो कितना शॉर्ट है, देखो आप इस तरीके से। टोटल दोनों जो भी बुक्स वाले थे मीन्स डिटेल जो दिया था उसको आपको प्रॉफिट मीन्स निकालना है, डिवाइड करना है। इन शॉर्ट आप बोल सकते हो सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट, फिर अपने फिक्स कॉस्ट को डिवाइड करना है। क्लियर है कि नहीं? और फिर दोनों का परफॉर्मेंस में तो बताना था कि बेटर कौन सा होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड ये हो गया। अब इसके ऑप्शन में क्या पूछा था उसकी भी बात कर लेते हैं। इसके ऑप्शन में ये क्वेश्चन बना है, आप देख सकते हो यहाँ पे। प्रोसेस से कंपेयर करो जरा इन टॉपिक्स को तो आप खुद देखोगे। क्वेश्चन देखो कितना छोटा, स्क्रीनशॉट ले लिया, और इसका आंसर भी देखो कितना शॉर्ट है कंपेयर टू प्रोसेस कॉस्टिंग। इसीलिए बोल रहा हूँ कि सजेशन है पहले अपना थर्टी मार्क्स अपना सिक्योर करो, उसके बाद प्रोसेस के पोस्टिंग पे भी मार्क्स अपने को मिल गया तो इनफ हो जाएगा। क्लियर है? अब ज़रा इसके आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर देख लो ज़रा, काफ़ी आसान है, काफ़ी सिंपल टॉपिक है। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, हाई क्वालिटी पे करके वीडियो को नोट करना है नोट कर सकते हो। चलिए लास्ट आपका ऑब्जेक्टिव्स था, ऑब्जेक्टिव्स की भी देखो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स आपके हो गए। शॉर्ट नोट्स मैंने नहीं लिखा है, और क्लियर है कि नहीं, क्योंकि मुझे पता है मोस्टली हर बच्चे ऑब्जेक्टिव्स ही प्रेफर करेंगे। तो ऑब्जेक्टिव्स में आपका ट्रू फॉल्स है, मैच the pair, और इसके आंसर आपको नीचे यहाँ पे दिख रहे हैं, तो आंसर आप देख लो इसका।
चलिए क्लियर है, आई होप हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर है। और जो मैं मेंशन कर रहा हूँ मास्टर डिग्री वाले बच्चे सेम थर्ड में प्रोसेस को साइड में करके पहले रिमेनिंग टॉपिक्स की प्रैक्टिस करना, one day one concept enough हो जाएगा, मुझे पता है। प्रॉपर लेकिन प्रैक्टिस करना पड़ेगा। One day one concept easily आपका पहले थर्टी मार्क्स अपना सिक्योर करो, उसके बाद प्रोसेस का पोस्टिंग कर लिया, मतलब जो फिक्स एंट्री मैंने आपको एक तरीके से बोला है वो चीज़ें सीख लो, आपका ईजिली थर्टी प्लस आप टेन मार्क्स काउंट कर लो, मतलब फोर्टी मार्क्स आप पहुंच सकते हो, थर्टी फाइव फोर्टी प्रैक्टिकल में पहुंच जाओगे। बाकी ऑब्जेक्टिव्स आप जितना स्कोर करोगे उतना एडवांटेज आपको मिलने वाला है। क्लियर है, आई होप हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आज का ऑब्जेक्टिव यही था। प्रीवियस ईयर का आप लोग Question paper देख लो किस लेवल का पूछा था, और जिन बच्चों ने प्रैक्टिस पहले से किया होगा तो उनको पता चल जाना चाहिए कि जो भी आपका प्रीवियस ईयर था कैसे क्वेश्चंस थे और उसका किस तरीके से वर्किंग नोट या फिर प्रेजेंटेशन अपने को कॉस्ट अकाउंटिंग में देना है। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, जहाँ पे बात करेंगे नवंबर 2018 वाले Question paper विथ आंसर के साथ में मुलाकात हमारी होगी। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।